मैं जगित गुरु रामानुजाचारी स्वामी स्रीधराचारी जी रख्षा बंदन इस बार कब है कब मनाए जाएगा कि इस तरह से मनाए जाएगा क्या विशेश रखास होगा भारत वर्ष रिशियों की परंपरा का देश है आध्यात्मिक महोसबों में स्रावनी रख्या बंधन का अपना महत्व है हमारे हाँ देवतरपन रिशितरपन और पित्रितरपन की परंपरा है स्रावनी के उपकर्म में जिन ब्रामनों का छत्रियों का वैस सूद्रों का एक सामोहिक यह स्रावनी सत्कर्म पार्याण जनों का महोसब है स्रावन, सुकलपक्ष, पुर्णिमा 30 अगस्त को भी है और 31 अगस्त को भी है 30 अगस्त को रात में आठ वजे तक भद्रा है, आठ से साढ़े आठ के बीच में राखी बंधन किया जा सकता है और 31 को सुबह 7.40 तक पुर्णिमा है जबकि साथ चालिस के बीच में राख्षा बंधन किया जा सकता है स्रावनी उपकर्म की बात है तो स्रावनी उपकर्म में 30 तारीक को साम को आठ वजे तक भद्रा है इसलिए भद्रा के बीच में भी बैदिक रीती का पालन किये करना चाहिए इसलिए 30 तारीक को 10 वजे के लगभग पुर्णिमा का आगमन हो रहा है इसलिए हिंदू धर्म में गंगा असनान का और तीर्थ में वास करने का 30 तारीक को विधान है इसलिए 30 तारीक को ही स्रावणी सत कर्म पाराने जनों के लिए स्रेयस्कर है स्रेश्ट है सर्वोत्तम रात में भी राकी बांधी जा सकती है सुर्यास्त के बाद भद्रा जब न रहे तो राकी बंधन किया जा सकता है तीस तारीक को है और दूसरे दिन साड़ी साथ बजे तक है नहीं मध्यरात्री कोई रात में और कुछ नहीं है नहीं पंडित ब्रजेंद मिश्र जोतिशाचारी प्रयाव राच तीस अगस्त को प्राता दस बज़ करके अठावन मिनट से पौनेमा शुरू हो रही है सावन की पौनेमा यद्यप स्रोण नक्षतर में होती है पर इस बार स्रोण नक्षतर नहीं मिल पा रहा है दस बज़ करके अठावन मिनट से बारा घंटे की आउस्तन यानि नो बज़ करके पांच मिनट रात तरी तक बद्रा रहेगी इस बीच में राखी नहीं बांधी जान से समय मिल जाए इस बीच में कभी कभी कुछ लोगों को संकाय होती है कि अगर हम किसी वज़े से तीस को ही राखी बांधे तब कब बांधे और रात में हमें नो बज़े के बाद किस विज़ा नहीं हो रही है तो दस बज़ करके अठावन मिनट से दो घंटे छोड़कर की यानि भद्रा का मुख छोड़कर के वो राखी बांध सकते हैं